Hello friends, welcome back to my other video. नमस्कार, मैं बबीता आपका स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल Babita'S Kitchen में। फ्रेंड, बबीता किचन में जो रेसिपी आई है बहुत ही डिलीशियस और प्यारी सी रेसिपी है और बच्चों के लिए बहुत ही अच्छी है, वो है पालक पनीर। जी फ्रेंड्स, पालक हम बार प्रोटीन से भरपूर होता है, बच्चों को ज़रूर खिलाना चाहिए और पनीर भी प्रोटीन से भरपूर होती है। तो आज यही पनीर की भरपूर प्रोटीन वाली मैं सब्ज़ी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और इसको मैंने एक चपाती साथ में दाल और चावल और रायते के साथ सर्व करेंगे तो एकदम हमारा एक परफेक्ट मील हो जाएगा। तो यही प्यारी सी चटपटी सी आज रेसिपी जो आपके साथ लाई हूँ, बहुत ही सिंपल वे में बनाएंगे, घर के इंग्रेडिएंट्स से बनाएंगे, कुछ फालतू नहीं, बट टेस्ट बिल्कुल मार्केट जैसे बनाएंगे और भी एक सीक्रेट के साथ। तो प्लीज़ पूरी वीडियो में बने रहिए। और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिए, आल के बटन ऑन कीजिए ताकि अच्छी अच्छी नई नई वीडियो आप तक पहुँच सके और आप मेरी वीडियो को एंजॉय कर सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। पालक पनीर बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है, ये एक किलो पालक था, मैंने इसे साफ़ करके धो के और इसको मैंने उबाल के पीस लिया है। ये उबालने का प्रोसेस मैंने Palak kofta में भी दिखाया था, मैं आपको उसकी लिंक इसका शेयर कर दूँगी, देख लीजिएगा। सिंपल पीस है। और यहाँ मैंने दो बड़े टमाटर, एक बड़ी प्याज, पाँच लहसुन की कलियाँ और एक इंच का अदरक, सबको छील के धो के अच्छी तरह पीस लिया है। और यहाँ मैंने एक किलो पालक लिया था, तो मैं 400 ग्राम ये पनीर ले रही हूँ। पनीर को हम काट लेंगे। इसमें मैं थोड़ा सा मोटा मोटा स्लाइस में पनीर काटूंगी, ज़्यादा बारीक नहीं काटेंगे। ये देखिए, ऐसे ही ले लेंगे हम, थोड़ा सा मोटा मोटा। और फ्रेंड्स, ये एक सीक्रेट के साथ मैं आपके साथ बनाऊंगी, तो प्लीज़ पूरी वीडियो में बने रहिएगा ताकि आप देख सकेंगे कि किस सीक्रेट से रेस्टोरेंट वाले बनाते हैं जो उसका सॉफ्ट इतना पनीर लगता है इसमें। यहाँ देखिए, मैं दो चार पनीर के जो छोटे छोटे टुकड़े थे उनको निकाल के अलग रख लूँगी। ये देखिए, ये अलग रख लेंगे, इसको भी हम बाद में यूज़ करेंगे। अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल डाला है, ये मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है। उसको थोड़ा गर्म करने रख देंगे। इतने मैंने एक चम्मच नमक, हाफ चम्मच red chilli powder, one four tablespoon हल्दी पाउडर और दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर लिया है। इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी और इसमें दो चम्मच पानी डाल के इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल ज़्यादा पतला नहीं करना, ज़्यादा गाढ़ा नहीं, एक थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से, बस सिर्फ दो चम्मच ही ऑयल मैंने डाला था उसमें पानी।
यहाँ देखिए मेरा ऑयल अच्छी तरह गर्म हो गया है। तो हम ये जो टमाटर, लहसुन, अदरक, प्याज का हमने पेस्ट बनाया था, ये मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए मेरा ऑयल बिल्कुल गर्म था। आप ऑयल गर्म करके थोड़ा सा गैस को स्लो कर लीजिएगा। और ये पेस्ट डाल के हम इसको अच्छी तरह पकाएंगे। ये देखिए देखिए चला लेंगे अच्छी तरह और उसको भून लेंगे। इसमें सिर्फ एक से दो मिनट लगता है, ये अच्छी तरह भुन जाएगा। ये देखिए, ये मेरे को सिर्फ एक मिनट से डेढ़ मिनट लगा है और मेरा ये मसाला भुन चुका है। अब इसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें वो पेस्ट जो मैंने बनाया था नमक मिर्ची का। ये देखिए कितना अच्छा कलर आ चुका है। अब हम इसमें वो कलर पेस्ट डाल देंगे। ये देखिए, ये मैंने नमक, मिर्ची, धनिया और, और हल्दी का जो पेस्ट बनाया था वो मैं इसमें डाल दूँगी। फ्रेंड्स, ये एक सीक्रेट होता है उनका, हॉस्टल वालों का, वो इस तरह से डालते हैं। और इसमें मैं ये जो मैंने मिक्सी में अभी पीसा था उसका जो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के रख दिया था, ये एक छोटी कटोरी मैंने वो पानी डाला है इसी के साथ ही, मसाले के साथ ही। और अब मैं इसको मिलाऊंगी। फ्रेंड्स, ये सीक्रेट होता है, इससे मसाला जलता नहीं और कलर बहुत ही अच्छा आता है इसमें सब्जी का, जो हमारा मसाले का कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए वो ऐसे पेस्ट बना के डालते हैं। अब ये देखिए मैंने डाल दिया है सब कुछ और मेरा ये अच्छी तरह उबल रहा है, पक रहा है मेरा। अब मैं इसको ढक के सिर्फ पाँच मिनट इससे बनाऊँ पकाऊंगी। इतने में से गैस दूसरी गैस में रख दिया है। यहाँ मैंने एक एक और पैन लिया है, उसमें दो टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला है, उसमें मैं थोड़े से खड़े मसाले डालूंगी। ये मैंने तेज़पात पत्ता डाल दिया है, चार काली मिर्ची और दो लौंग और एक इलायची को ऐसे तोड़ के मैं डाल दूँगी। देखिए ये थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे हम और इसमें थोड़ा सा डालूंगी जीरा। ये सब चीज़ डाल के हम इसको थोड़ा सा पकने देंगे अच्छी तरह से। इसको लाइट ब्राउन होएंगे, ज़्यादा नहीं करना हमें। गैस को थोड़ा सा स्लो ही रखेंगे। अब इस टाइम पे मैं डाल दूँगी सारा पनीर। ये फ्रेंड्स सीक्रेट होता है उनका, जिससे उनका पनीर एकदम सॉफ्ट लगता है और फीका फीका नहीं लगता। ये रेस्टोरेंट वालों का सीक्रेट होता है। इस तरह से पनीर डालने से थोड़ा सा पनीर में सॉफ्टनेस आ जाती है। और उसके ऊपर से हम मसाला डालते हैं। ये मेरा अपना मसाला है, ये सब्जी मसाला मैं इसमें ये डालूँगी। अगर आप ये नहीं डालते, इसमें हल्की सी लाल मिर्ची और कोई भी मैं जो आपके यहाँ सब्जी मसाला हो घर पे, एम डी एच का हो या कुछ, वो डाल सकते हैं। ये मैंने छोटी सी दो चम्मच है मेरी, ये मैं दो चम्मच भर के मैं इसमें मसाला डाल दूँगी। अगर आपको इस मसाले की रेसिपी चाहिए तो प्लीज़ मेरे को कमेंट कीजिए, मैं आपको रेसिपी ज़रूर बताऊँगी। और ये देखिए इसको अच्छे से चला लेंगे। ये फ्रेंड्स ये सीक्रेट होता है पालक पनीर बाज़ार वालों का। इससे जो हम, हम खाते हैं मार्केट वाला पनीर तो उसमें हमारे को फीका फीका नहीं लगता, पनीर में एक टेस्ट सा आता है। ये होता है उनका रेस्टोरेंट वालों का एक सीक्रेट, जिसकी वजह से पनीर में टेस्ट आता है। अब मैं इसको डाल के ढक के उतार के रख दूँगी।
Five minutes later.
ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं। यहाँ मेरा मसाला कितना अच्छा भुन चुका है, कितना प्यारा कलर आ चुका है, ऑयल ऊपर रिलीज़ हो चुका है। ये एक सिंगल सिग्नल होता है कि हमारा मसाला पक चुका है। बस इसी स्टेज पे आके मेरे को इसमें मैं पालक डाल दूँगी। ये मैंने पालक पीस के रखा था, वो मैं पालक इसमें ट्रांसफ़र कर दूँगी और पालक के साथ इसको अच्छी तरह मैश कर लूँगी। ये देखिए अच्छी तरह चला देंगे, सारा मसाला और पालक को मिक्स कर लेंगे और इसको भी इसको अच्छी तरह मतलब मिक्स कर देंगे ताकि मसाला सारा पालक में कोट हो जाए और टेस्ट बढ़ जाए इसका। अच्छी तरह चलाने के बाद हम इसको, ये देखिए कितना अच्छा पक गया चला लिया मैंने। कलर देखिए अभी भी कितना अच्छा है क्योंकि हमने मसाले ऊपर से नहीं डाले थे, हमने एक उसका पेस्ट बना के डाला था, उसकी वजह से फिर से हम इसको थोड़ा ढक के रख देंगे।
A few moments later.
कुछ मिनट ढक के रखने के बाद देखिए ये मेरा पालक पक चुका है। ये देखिए पालक का कलर कितना यम्मी सा आया है। यही होता ना फ्रेंड्स, रेस्टोरेंट वालों का पालक का पनीर बनाते हैं जब वो उसका कलर। अब इस टाइम पे हम ये जो मैंने भी पनीर को थोड़ा सा रोस्ट किया था, ये वाला पनीर इसमें डाल दूँगी। अब इससे देखिएगा फ्रेंड्स, पनीर में स्वाद इतना चार चाँद लग जाएगा, पनीर में टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा, पनीर अंदर तक सॉफ्ट हो जाएगा और मसाला जो है इसका अंदर तक पहुँच जाएगा। अब इसको मिक्स कर देंगे। बस ये देखिए एक दो बाल लाएँगे हम। ये ऊपर से जो छींटे लग रही है इसका मतलब है हमारा पाल, पालक बिल्कुल पक चुका है, पालक में कोई पानी नहीं है। जब ये बबल्स आने लग जाते हैं तो बस इसे अच्छी तरह चला के मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा बबल्स आ रहा है, यानी कि बिल्कुल पालक परफेक्ट पक चुका है। पालक में कोई भी कमी नहीं है, ना पालक में पानी है। बस इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे हम। और ये देखिए ऊपर से घी रिलीज़ हो चुका है, इसका ऑयल जो हमने डाला था, ये देखिए। और पनीर भी फ्रेंड्स इसमें इतना सॉफ्ट होगा कि आप बिल्कुल मार्केट वाला लाना भूल जाएंगे। इस तरह से बनाएंगे तो आप घर का ही खाएंगे। अब ये जो मैंने इसको आपको कहा था ना पनीर संभाल अलग से रखा था, इस पनीर को मैं अब थोड़ा सा हाथ से क्रश करके इसमें ऊपर से डाल दूँगी। ये देखिए इससे भी फ्रेंड बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये तो सॉफ्ट सॉफ्ट आता है अंदर से, जब हम पूरा पनीर खाएंगे तो एक एक बाइट में पनीर का टेस्ट आएगा आपको, इसलिए मैंने थोड़ा सा पनीर ऊपर बचाया था। ऐसी मार्केट वाले करते हैं कि हमारे हर बाइट में पनीर आता है, ये उसी तरीके होता है यही। इसमें डाल के हम इसको मिक्स मिक्स कर लेंगे। बस हमारा पालक पनीर एकदम रेडी है। अब हम इसको उतार लेंगे। गैस ऑफ कर दी मैंने। ये देखिए कितना अच्छा पालक पनीर का कलर आया है। अब हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बाउल में। ये देखिए बिल्कुल एकदम परफेक्ट इसकी थिकनेस है, कोई इसमें पानी नहीं है। और पनीर बिल्कुल एकदम हर बाइट में आपका पनीर आएगा ये। ऐसा प्लीज़ अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइए कि आपको कैसी लगी, और आप ट्राई कीजिएगा और फिर बताइएगा अगर आपने बनाया तो आपका कैसा लगा। इस तरीके से सीक्रेट से बनाएंगे तो आप पालक पनीर बाज़ार का खाना बिल्कुल भूल जाएंगे। और घर पे कोई गेस्ट आता है तो वो भी आपका पालक पनीर की आपकी तो तारीफ़ करेगा, एक की जगह चार रोटी खाएगा। बहुत ही टेस्टी यम्मी सा ऐसा पालक पनीर। और ऊपर से फिर से मैं थोड़े से पनीर के टुकड़े डाल दिए हैं क्रश करके हाथ से, जो इसकी शोभा को और चार चांद लगा रहे हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, कैसी लगी ये रेसिपी मैं इस पालक पनीर को आप रोटी के साथ, चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। देखिए कितना अच्छा। देखिए यहाँ मैंने इसको चपाती के साथ सर्व कर रही हूँ। मैंने थोड़ी सी दाल थी, चावल बना लिए थे। ये पालक पनीर मेरा एकदम रेडी है। मैं इसको थाली की तरह सर्व कर दूँगी, थाली बना के। आपको रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आइकन बटन ऑन कीजिए। बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching. मिलते हैं next video में। बाय।